पार्त म्यूजिक प्रेजेंट्स अरे दिख मुनीम ए मुनीम जी क्यासे हो दिखना रहा मुनीम जी तेरा बाबु जी है निकल लिया अले गलब प्रमार दूगा जो मेरे बाबु जी के बारे में ऐसा कही तो घू अठा दूगा चल लुख मुनीम जी सोनु बाबु के बारे मूल्टे सिदा बोल ले एं यह बई तुम्हें सरमनात्ती उस इंसान के बारे में ऐसा से बोल रहे हो जिसके आसपास के गांगों में इज़त है गल्ती हो गई गल्ती हो गई सोनु बाबू को पता दलगा सुधार देंगे चला बाहे ऐसे हिसाब भी भुलवा दिया मुनेम जी इतना सारा समान ले जा रहे हो घर में कोई बंडार बंडार कर रहे हो क्या अरे ना शारा समान घर में जावेगा घर में तो तुम दो आदमी हो और इतना सारा समान क्यों ओ लाला हाल तुकी बात न करा है मेरे सोनू बाबू को कोई कमीनी रहनी चाहिए और तुझे इस बास से क्या मतलब इस समान को गाड़ी में भरवाय का घर भेद देना और सुन भाड़ा नहीं देने का ठीक है मुनीम जी एक दो तीन चार पांच छे ले ठीक है ठीक है ठीक है लाला अपना काम बनता भाड़ में जाय जनता अरे जोटू समान प्ैक करके गाड़ी में रखवा द में ढरि ढंसा कर आकड़ा कर थीक, थीक, ढर्यायों में थीक अपना काम बनता भाड़ में जाय जनता ठीक है ये लिस्ट शब प्रिख करके में भुनीम जी की गाड़ी में रखवा आ थीक जल्दि और फटरफट हुआ चम्चे कौन बोला बे कौन सा बोला हम ना बोले भाई आकास माणी हो रहे है भाई मैं सब जानू तमें सालो धारी सिकायत सोनू भाई से करूगा औरे तेरी की ऐसा गजब मत कर दियो भाई माफ कर दे हमें ना मैं तो कऊंगा कऊंगा हुआ यार यह लंगडा उसका खास यार है अपना एटिम बंद करवाओगे तुम हुआ कर देरी कर दोटिम कर दो में से कर देनिये है लाई खिरी ग ओजब में का खास ऑम से कर देज़ा कोंं में जानू कर दोटाम में तुम यह भाई डसे फिलो से क्लेस सवित कश के टूए अरे बाबू एक रात मैं क्या चला गया तुमने ये हाल कर लिया अपना चलो उठो क्या हाल बना रखा कमाल कर रखा उठो अरे मुनीम जी कहां ले जा रहे हो मुझे अरे ये कोई लेटने की जगह नहीं है बाबू जी बिस्तर पर लिटाता हूँ और बैट पर लिटेंगे उठो रात हो गई गया रात नहीं दिन हो गया है दिन हो गया है तो मुनीम जी हमें कुल्ला तो करवा दो रात तो खाना खाने के बाद हमने कुल्ला ही नहीं किया बैठो, पानी लेकर आता हूँ, समझाल के अरे, तिन सा तो नहीं लग रहा है यार लो, पानी पी लो अरे, मुनीम जी, ये क्या पिला दिया? अरे, यार, मुनीम जी, तुम तो जानते हो, मैं सुबह को भी सराबजई कुल्ला करता हूँ, जाओ, मेरे लिए सेरनी का दूद लेकर आओ, हाँ, आप तो ये काम बचा है, जाओ, लाएंगे जी, दूद लाएंगे सेरनी का, प्या आदमी है यार लो जी, दूद पियो मुनेम जी, दिन तो अब लिखड़ा, निकल गया दिन, चलो खड़े हो, आओ, चलो तम कहा चल दिये मुनेम जी, मैं बड़े बाबुजी के पासो गात्ता हूँ ये दस लाग रुपें बाबुजी, गिन लो अरे मुनेम जी, अगर मैं अपनी दोलत गिनने लगा, तो मुझे दूसरा जनम लेना पड़ेगा खैर, कुछ और बताओ ठीक है जी तेरा छोटा बाबुजी कैसा? रोज सुबह कुला गरते हैं जी अरे वो मरेगा क्या? कोई लड़की वड़की का चक्कर तो ना है समझाओ उसे देख लूँगा, सबको देख लूँगा अरे यार, बिल्लू किसको देख लेगा तू? इन सबको गवालों को देख लूँगा, सबकी लंका लगा दूँगा तो चल मेरी गैल, चल तो सही अरे तू इसे पी और दिमाग थंड़ा रख अरे थमझा, मैं भी चल रहा हूँ तेरी गैल ना, ना, तू यही बैट, मैं साड़ों को सुद्धा करके हूँगा तू तो बचा लेगा हूँगा उन्हें सुधारना है सुधारना, मैं तो आज लख्ठया दूँगा हूँगा अरे रुक, तू एक काम कर, इसे और पी फिर चल रहें दुन्नों यह, लपीज है चल अब खड़ाओ, चल रहें दुन्नों यह, बजल लए भई, लठ्था दिये इसने तो, पर हमें तो गाउं का राउंड मारना ही पड़ेगा और गाउं का ख्याल भी रखना लठ्थे बदल्लू माता जी, परनाम ठीको पबबा जी राम राम, ठीको हाँ जी राम राम जी सबकूँ राम राम जी राम राम ठीको ताओ जी जी तरह बड़ा रहें बोद अच्छा बहुत बड़िया बहुत बड़िया राम राम जी बाभुजी ठीक हो ठीक है बाभुजी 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 सारे गाउं की सेवक Jess ऐसे कमांड को बना या अब करा हाँ परदान जी बस अब जो जो गाउं का मामला है इनकी लड़की की साधी है उसके बारें बैठे हैं बास्चित कर रहे हैं बस मंगू की बेटए की साधी है उसी बारें बाद कर रहे है हो जाए चंदभाई ले कुछ, गरीब आदी में बला हो जाए इसका कुछ क्या फैसला करें, जो आपका फैसला होगा वो मन्योर होगा परदान तो आप हैं, तो आप ही फैसला करो नहीं आप भी सोनू भाई मस्वरा दो, ऐसी बात नहीं, आपकी मस्वरा मानेंगे कभी आप सोनो भई गलत फैसलर नहीं लेते तो रुको तो मैं जरा अकेले में सोच के आता हूँ देख भए मंगू तेरी लड़की की साधी बिलकुल नहीं रुक है क्योंकि इस गाम की हर लड़की मारी बहान बेटी है और उनकी लाज बचाना मारा काम है तो एक काम करिए मेरे घर जाके मुनीम से दो लाग रुपे लिए ये और अपनी लड़की की साधी धूम धाम सकर सोन भाई जो आपका फैसला है हमें बंजूर है और जो हम से सब से मिलके होगा हम भी करेंगे सब कुछ ठीक है अच्छा जी जयराम जी की ये बहुत बढ़िया फैसला है जी सोन ने बहुत बढ़िया काम करा जी मुनीम जी दारू मिठ्थी है मिठ्थी? मैंने तो लोगों से सुना बहुत कड़ भी हो हम कह रहे हैं न मिठ्थी है पता है क्यूं? पुछो तो सही मुनीम जी क्यूं? क्यूं मिठ्थी है जी? क्योंकि दिल तोट जाने के बाद हर मिठ्थी चीज कड़्वी लगती है हर कड़्वी चीज मिठ्थी लगती है बस बहुत जाद होगी अब मत पियो लाओ इस बोतल को मैं ठाय कर रख दू अबे हट तेरा काम है पिलाना और मेरा काम है पीना इस बार बिना पाणी के पैक बनाओ मुनीम जी दादा आप खाना खाके सो जाना हम चलते हैं बाबु जी आपको भी तो खाना खाना है समलका सोनू बाबु समलका अरे मुनीम जी यार क्या कर देओ दू अरे मुनेम जी खाना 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 हमुनू एक पैख हमारे सिर्याने तो रख दो हमें सुबह कुला भी करने आप सो जाओ मैं रख दूँगा अरे मुनीम जी यू क्या कर रहे हो तुम यू आपका काम थोड़े ना है लाओ मुझे दो मैं करूँ मुनीम जी कुला तो कर लिया आप चाय पीने का मन कर रहा है मुनीम जी रात कुछ फेर कह दिया कि मनने मुझे माफ कर दो आप ही मेरे सब कुछ हो मेरे दोस्ट मेरे हमसफर मेरी आस की काम की बात करो सोनू बाबु काम, काम मेरे लिए छोड़ते ही कहा हो, सारा तो आप ही कर लेते हो मतलब मतलब का मुझे के पता, मैं ठेरा प्यक्कड, आप ही समझाओ मुझे मार का समझाओ, यह प्यार से जैसे चाहो अरे पगले रुलायागा क्या, चल खड़ाओ अच्छा, मैं चलता हूँ मुनेम जी कहां चल दिये मैं आता हूँ मेरी हंडिया तो दे दो ठेग मल आता हूँ अरे तू कहां चला जमीन के काज लेगा है मुझे होस्पिटल खोलना होस्पिटल अरे तू यह इसलिए पढ़ा है लिखाया जो पूर्वजों की जमीन बेचेगा दिखा इने तुम्हें क्या पता कि अमीर कैसे बना जाता है सुन भाई को लात तो मुलाक है सुन भाई सुन भाई तेरे चाच्चा का लड़का हर्यों जमीन बेच रहा जमीन जमीन तो मैं बिलकुल निभी गण दूँ चलो मुनीम जी ओहो ये संसकार हैं तेरे भाईया तुम इस मामले से दूर ही रहो भाईया भी कह रहा और दूर भी रहूं सोनू समझाई से जानता है जमीन हमारी मा होती है अर तू से बेचने जा रहा है मुझे ओस्पिटल खोला है ओस्पिटल कितने पैसे चीएं क्या अरे कितने पैसे चीएं 10 लाग मुनीम जी चेक बुग लाओ हमारी सोनू बबू मुनीम जी पैन दो ले साइन कर दियें और 10 की जिगेचा बारे भर लियो सोनू बेटा चाचा मैं हूँ आज तू भी दगा दे रिये मैं पी रहूं और तू चड़नी रिये अरे तू ना रूठ हमसे अंगूर की बेटी एक तेरा ही तो सहारा है पर तुझे क्या हो गया कहीं तुझे भी तो मुझसे प्यार ना हो गया है तू मजाक ना कर सब कुछ कर पर मुझसे प्यार ना कर तू मत नाच पगली प्यार हो जाएगा एक बार मुझे हुआता तुझे भी हो जाएगा अरे मैं तो सह गया तू नहीं सह पाएगी पगली नहीं अरे सच पगली तो तू सुन मेरी कहानी पर ये ना कहना के मैं भी पागल हो गई हो गटने जांदी है अरे चलांगा अमारी दी हो बाबुजी क्यों है अगड़ी नू अ किसे चले बाबुजी ये क्या कर रही हो तुम कौने तू चला जे यांसे मरने दे मुझे मरना है तो कहीं और जागे मर मारे गाम में जू मर रही है तू है को जाया से छोड़ छोड़ सोनु बाबु ये कैसे हो गए सोनु बाबु चलो जल्दी डोक्टर में चलो अरे चुप करो मुनिम जी पर यू लड़की ठीकोन ये लड़की ये लड़की तो मैने कदीन देखी तुम चलो डोक्टर में जल्दी यार यू लड़की कर चा रही हो हाथ अटाओ तुम सबे तो खान पीन के सोक लगें तुझे ही मरण का सोक कहां से लगगा मुझे मर जाने दो पर बात क्या है है कोन तू बेर बेर मरण की कोशिस क्यों करें तू अरे क्या हुआ यू जरूर भाग रही होगी अरे चुपकर छोरी के चोड लग गई क्या कह रहा हुआ अरे चाच्ची जारी होगी कई पैर फिसल गया गिर पड़ी हूँ अरे तू क्या कर रहा है या उच्छना में छट पर टैल रहता ता मिने देखी फिसलती हूँ तो इस मार में आ गिया अरे चुपकर छोरी को अंदर ले चल करम जली मेरे भाई के किसमत में कहां से रिखे थी नसीप फोड़ दिये बिलकुल तुझे मरना है या भागना है अपने घर जाके करिए हमारी जट को बट्टा मत लगा वे हैं हमारी बहुत जट है इस गाओं में ये क्यूँ बबग रही है चुपो जा मुनीम जी खाना लियाओ जल्दी पेट में चुए कूद्रे है लाया हाँ जल्दी लाओ पतली गली से लो सोनु बाबु खाना खाओ अरे मुनीम जी अचार नहीं लाए क्या जल्दवाजी मैं छूट गया ले के हूँ नहीं कोई बात ने किस दिन ऐसे भी ठीक अरे यार वो लड़की कई मरना गई हो अकर मैं किसी को बचाना सका तो मेरा जीना भी बेकार है पर मैं उसे ढूंडूँगा कहाँ ना नाम पता ना फोटू हाँ परू नवाद्दा काम की है चलो ढूंडतेयों से सोनु बाबु पहला खाना तो खालो मुनीम जी आप खालो मैं भी आया अब आया अभी तक तो पेड में चुए कूद रहे थे लठे दे रखा था मेरा अब मैं खाना लिया आया तो अचानक छोड़के चले गए चलो नहीं मैं भी इनके आने के बाद खाना खाऊंगा इंतियार करूँगा अरे भाई सुनियों बताओ थारे गाम में एक लड़की है जो मरना चारी है उसका घर कोण सा है थारा दिमान तो ठीक है या ना मरे तुम्हारे गाम की लड़की हमारे क्यू मरे जाओ निकल जाओ बक्कल सा बन जागन नहीं तुम्हारा खिजजस से चले जाओ जाओ मेरे यार मापकर तू भला ऐसा भी किसी आदमी से पता पुछा जाओ एक टांग से तो बेकार हुई, दूसरी टांग से भी बेकार करवाएगा अरे तो और कैसे पता करूँ? मैं पूछ हूँगा, मेरे साथ चल तू चल रेट चल चलना मेरे यार हैं ही ख़ड़ा रहेगा रुक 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 तू थम जा, मैं पूछ हूँगा जारे गाओं की लड़की उसा जो बहाद्दरपुर में भी आई है उसका घर कौन सा परदान जी का यह से चले जाओ तीसरे वाली गले में सम्मेल आश्ट का पड़ेगा ठीक है बाब बजी राम राम अब अब चलू के हां चलो रही है खड़ा रहेगा अब अब कि अब ओव नो अब आख रहे हो पांग अब भाईया यूँ वह क्या घर बहुत सुन्दर है हम तो इसे देख रहे हम भी ऐसी बनवावेंगे निकल लिया से देख लिया तुमारी खाल बढ़ देंगे अरे यूँ वह इलड़की दिख्ख है जो मरना चाहरी तुमारा चू चाहरी है यूँ तु तु फिर आगे मेरी मौत का दुश्मन तु चला जाए हांसे चला जाओंगे पर पहले नू बता तुमारा चू चाहरी है तु है कौन क्यों बताओ तुझे मत बता पर मरन मैं भी न दूँ रोक के दिखाए तु मुझे भर बार आ जावे मुझे बचाने को पता ना है कौन रोक मुझे तु आज मैं भी देख आखिर इसकी ऐसी क्या मजबूरी है जो ही मरना चाहवे मरन मैं भी न दू इस पक्गल को पता करके रहूंगा क्यों मरना क्यों चाहवे मुनीम जी जीएंगे तो यार की गैल मरेंगे तो यार की गैल अरे हमारे तो खून में वफ़दारी बसी हुई है वैसे भी हमने सोनू बाबू का नमक खाया हलाल करने का वक्त है करेंगे अरे मुनीम जी तुम्हें एक बात तो सुनो यह अपने बाल साल ना कलर कर लियो वहां जवान से दिखने चाहिए बुद्धे को कौन नोक कर रख रहा है अरहां बैग का यू रहा अरे यू बैग ना कपड़े लगते तो चीएं वहां कपड़े लगते ना पैरने के अरे उतर अब साले मेरी लंगडी चांग की तो सरम कर ले पहले इसे उतर ने दे उतर रहे इस बार का दी इस चांग को डोक्टर से ठीक करा ले मानता नहीं साले में तम दोनों कोई नाब दूआ जिस काम को आए उस काम में लग जाओ सोनु बाबु तुम चिंता मत करो उस काम को दम पूरा करके जाएंगे पंकत तु एक काम कर गाड़ी ले जा घरो और गाम का थोड़ा से धान राके हमें कुझ दिनियां रहना है ठीक है और मैं ज अरे सो टैम हो गया घर बेंसे भी प्यासी है चल महवीर काम तो सब तुझे ही करना है अरे यू कोन पड़ा अरे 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 इस तो दोर पोरा पड़ गया दिख्या है अजी तम्हें के हो गया था यू भाई बहुत पुरानी बिमारी है आज बचा लियतमने तमारा बहुत बड़ा इसान है अजी इंसानी इंसान के काम ना आवे तो इंसान नित कैसी खाई तम कहां के हो कोणो मैंने पहले इंदे खात अमे अजी बस नू समंझल ऑ परदेशसी है भाई मैं तमारे क्या काम आ सकता हूं क्या सेवा कर सकता हूं तमारी अजी मारे दोरद तो सब कुछ आए हम सब की मदद करें क्यों सोनू बाबू अजी कुछ काम मिल जाता तो पसिन्न भाक है हम भी कुछ कमा खालेते पाई क्या काम जानते हो तो अजी मुझे घर के काम आवे है अरे इने खेट क्यार के डोर जैंग डोग है भाई मुझे भी ऐस से आज में जरूरती चलो जी यो घर है वो घेर है अब तुम सफाई कर लो मैं लाल्य को स्कूल से लिया हूँ समझ गये आतिस भाई ठीक है अच्छा जी तुम्हारामसाजी हो एब तम उस घेर के काम को देखो और मैं जरा इस घर को देख लूँ अच्छा चल बई चल बई चल बई क्यों मुझे चैंसे मनने नहीं देते हैं चले जाओ यहां से जाओ पीर मैं मुझे मातना दो पीना काम ट्रूं हलें से नहीं मुझे के लुड़ थे क्यों मेद glory अरे यार अरे बेटा इसे में लेकाया हूँ घर के काम के लिए अर बताऊं अगर आज यो ना होता ना मैं ना होता इसने मेरी जानू चाहिए चल पारूल बेटा तेरा नाम क्या है मेरा नाम जी सोनु है अच्छा सोनु बेटा एक गलास पाइन ला दे ठीक है साला कह रहा था तीनो साथ रहेंगे अपना आप तो आस्की करता फिर है हमें या डांगरों में मार गया मेरे सोनु बाबू कुछ मत कह दिये एक सब्दी भी बढदास नहीं करने का मैं बाबू होग तेरा मेरा तो यार है यार अंद साड़े को साड़े की घंट में दंडा सरकाऊंगा चल जल्दी सब हैस को पानी पिला दे मuję क्यों पिलांकी क्या देह वन्हा सवनु से कह दूंगा सवनु सब्सक्राणे पिलाएंगे बेई बाबू जी तुम बैठो बैठो नवाबजी अबेठोंगा ना रब वल्टी कहां चली के मेरी डेको पिया स्रक हिसाब साप कर रह था अब इनका पिसाब साब करना पड़ा है कोई नहीं बाबुजी तुम खुश रहो हम जहल लेंगे यही प्यास लग रही है बिल्कुल ले पिले रुख जा निमो डाले इसमें के चावे है तु हां के चावे तुम मुझे बचा लेगा तुम मुझे मरने क्यों ना देता क्यों मरने ना देता आखिर तुम मरना क्यों चाहती हो सुनेगा तू सुनेगा तू मैं क्यों मरना चाहूँ तो सुन मेरे कल मरने से अच्छा है कि मैं आज ही मर जाओ आखिर हुआ क्या मेरे पिताजी, मेरी शादी करना चाहते हैं पर मैं शादी ना करना चाहती मैं बिल्कुल शादी नहीं करना चाहती मेरी तीन से हिलियों को उनके जलसुराल वालों ने देज के लिए मार दिया दो को उनके आशिकों ने मार दिया मैं नहीं चाहती कि शादी के बाद मुझे भी मारा जाए हिस्स अच्छा तो मैं पहले ही मर जाओ और सारे लड़के एक जैसे होते हैं पहले प्यार करते हैं फिर शादी करते हैं और फिर ठुकरा देते हैं ऐसा नहीं है तुम गलस सोच रही हो एसा ही है एसा ही है मेरी खुद की बुआ जी के साथ ऐसा हुआ उन्हें भी मार दिया गया तु चला जाया आसर चला जाया मुझे चैन से मर ने क्यों ना देता तू अरे के बात होगी कैसे परसांसा लग रहा जी वो कुछ ना चल कोई बात ना तू जाकर घेर में भैसो का काम देख ले अब तू कैसे बगल में बड़ा जा रहा अब पाहता बैठने के ऊकात ने सिराने बैठेगा मेरत हो रहा है तो चद्दर ओड़ूँगा मैं अब तू लोटे का भी है और क्या कैसे लोट जाएगा है वाग यहां से यह से लोटूँगा तेरे कुले पीच्छे को लोटूँ ठीक है ठीक है ठीक है चल अर जो पात दिया तो कहूंगा तू फान आ लिया ठीक है मैं भी ऐसी कहूंगा ठीक है रदू फान आ लिया गया कै चल सोजा तू फान आयो गया के गया भाईया गया गया तू फान फिर से आलिया नहीं जा सकता क्या हुआ तू फान के साथ तो बर साथ भी परस ली अब तक तुमें इसे मरनी से बचाना आया अब तो इसे जीना भी शीकाना पड़ेगा इसके दिमाग से यह बात लिकानी पड़ेगी के हर लड़का दोलत और जिसुन का भूका नहीं होता यह क्या हो रहा है मुझे मैं इतने कमजूर क्यों हो रही है मुझे मरना ही होगा अब फिर मरने जा रही है हम तो इसके मरने न मार लिए सोरी किस बात के लिए मैं तुझ पर चिलाई तुझे कितना भला बुरा कहा और यहां तक कि तुझे थपड़ भी मार दिया उसके लिए सोरी वो तुमने थोड़ी न किया है वो किया है तुमारे गुस्से ने तुमारी ना समझी ने और अब देखो तुम कितनी खूबसूरत लग रही हो अच्छा मैं खूबसूरत हूँ हाँ इतनी खूबसूरत कि सीशा भी चटक जाए हट जूटा कही का मैं बला जूट क्यों बल लूँआ और मुझे केला लग जाए उमा ये जिन्दगी बार बार नहीं मिलती जरूरी नहीं कि दूसरों के साथ गलत हुआ हो तो तुमारे साथ भी गलती होगा देखो अपने लिए जीओ और अपने परिवार के लिए जीओ पगली रो मत एक बार हसकर ये जिन्दगी जी के तो देख ये जिन्दगी कितनी हसीन लगती है यू बुद्धिलों की तरह मनना तो बेकार है, एक बार आसमान में उड़के तो देख, ये दुनिया कितनी हसीन लगती है, और हाँ, अब रोना मत, अभी देखियो हस्ती भी तुम कितनी अच्छी लग रही थी, अच्छा, मैं चलता हूँ, मुझे और भी बहुत सारे काम करन आ, आइ, रुक, रुक, मेरी बास सुन सुन, काय जी की बात, कल तही bırak आ, आज मैं खावगा, मैं ने खाई थी, पर खुसबूता तुझा आज मैं सुन गूँगा अरे इसमें रेट लगाएगा क्या, भालतु की बात कर रहा, दूर हट जा हाँ मैं सुन्गूगा तो जरूर, हाँ मुझसे सा बुरा कोई न होगा, घुसंड मार दूगा तू मार गुसंड, मुझसे बालो में काला रंग फिर बाक है न, जान जवानी मत दिखाओ तेरी एसी तेसी, तेरी का दुवा जवानी मुझसे चाले रोटी का नास मार दिया, दो दिन से भुखका बैठा हूँ, यू आस की होरी है मेरी सार मुनीम सारे कपड़े गंदे करा, ये देखे जो अज ही साब में रहा करता, आज पिसाब में बैठा हूँ, रोटी में ने मिल ले याँ अब इसे कौन चाल परेगा ले, मैं करूँगा, भाग यासे बताओ दूर हो जी ये, रोटी मेरी है यू हो जाओंगो जूर, ले, तू खाँ, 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 खाँगा, चल तू खाँ ले, खाँगा साड़ा हमने भी केराडा पाड लिया यू, अच्छे कासे काम में रह रहे थे, अब पता नहीं सबजी कैसे बनेगी उस मेडम को दिया तो इतना लंबा चोड़ा भासन, पता ना उसके दिमाग में घुसेगी के न, अब उमर ना छोटे, तो हम भी अपने घर को चले, अफ्स, साड़े पी ले तू भी मारा एकून, एक तेरी कमी रह रही थी, क्या कर लिया ये, हटो तुम, यू क्या कर रही ह लो बाबुजी, खाना खौँ अरे वा, सुरों तेरी ने खाना तो गणा बढ़िया बनाया, मान गए भाई तुझे, मारा एक काम कर, आज तो पारूल को स्कूल से लिया, गाड़े तुछला जाने है, हाँ, हाँ जी, जा तो, अरे पिता जी, इसकूल वाले पारूल को इसके साथ क्या से बीज देंगे, एक काम करती हो, मैं इसके साथ चाहती, चली हो भी ठीक है, तुभी चली ही हाँ, ठीक है पिता जी, ठीक है, सोनो गाड़ी रोखो, अरे यह कोई फेर मनने तो न जा रही, अब चलो, ना आस्मा में तारे होंगे, ना सागर में पानी, सबसे ज़्यादा प्यार तुझ को करता हूँ ओ दिवानी, तु है मेरे प्यार का, खिलता हूँ आसा कमर, तु ही मेरा आज है और तु ही मेरा कर, तु ही मेरी सांसे, तु ही मेरी धड़कन में, बन के लहू बहता है नस नस में, रब दी सो तेरे नाम लिख दिया अपना हर एक पर, तु ही मेरा आज है और तु ही मेरा कर, मैं तेरी मुम ताज हूँ तु मेरा शाजहा, तु ही मेरा आज है और तु ही मेरा कर, तु रहे धरती पे या आकास में, तेरा ये पागल होगा तेरे पास में, सोचू ना तेरे बारे में, ऐसा ना कोई पर, तु ही मेरा आज है और तु ही मेरा कर, जब तक इस गगर में चांद होगा, तब तक जहां में तेरा मेरा नाम होगा, ढ़र रही हो मैं तो तु तु में, तु भी मुझे में ढ़र, तु ही मेरा आज है और तु ही मेरा कर, यू ज़ाडू मुझे देदे तु गोबर गेरिया, हाँ, मेरी लंगडी टांग्चा गोबर गेरा बाला, मेरी तेरी टांग्चा टेक ले रखाय का, चल, दे, ज़ाडू मैं लगाऊंगा, ऐसे लगाएगा, हट, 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 मांजा, अरे, हटजा, हटजा, ज़ाडू का गा गा मरेगा क्या, छोड़ दे, मांजा, ज़ाडू कुछ काम तो करते नहीं, हटेम ललतो रहते हो, दिखाईए, मरवाई, बे, अरे, नो, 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 अरे, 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 आरे, और ले, सत्तों करते आए, और भामजां, जरे, सत्तों को जरे, आरे, आरे, गाइा, आरे… कर दो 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 तुम यहां? क्या काम आगा? यह सब क्या है? क्या हुआ? तुम यह सब क्यू कर रहे हो? क्या सब? तुम हमारे घर पे रहे के यह नौकरों के तरह काम क्यू कर रहे हो? तुम मरने का प्लैन छोड़ दे? चले जाओंगा, वरना यहीं पड़ा रहूंगा अगर मैं मरना छोड़ दूँगी, तो तुम चले जाओगे हाँ बाबा, चले जाओंगा ठीक है, तो अब मैं कभी नहीं मरूँगी ठीक है, तो मैं चले जाता हूँ मुझे जीना सिखा के, फिर से मरने के लिए छोड़ के जा रहे हो सोनू, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती नहीं सोनू, मुझे कभी छोड़ के मत जाना मैं जीन नहीं पाऊंगी, मर जाऊंगी क्या कहें तेरे बारे में? तुहर रूप में खुबसूरत नजर आता है सुन सौनियाओ, सुन दिलदार रब से भी ज़्यादार, तुझे करते हैं प्यार मिल गए हो मुझे, मिल गया है जहाँ मिल गए हो मुझे, मिल गया है जहाँ अब नहोंगे जुदा, ये बादा रहा अब नहोंगे जुदा, ये बादा रहा तेरे दिल में है घर, हमको जाना कहाँ अब नहोंगे जुदा, ये बादा रहा अब नहोंगे जुदा, ये बादा रहा तेरी बाहों से अब न दूर हो, तेरी बिंदिया का कम न नूर हो योही होटों से सब नम चलकती रहे योही गालों पे लाली चमकती रहे रब ने दे दी मुझे स्वर्ग की अफसरा अब नहोंगे जुदा, ये बादा रहा तेरी मरसे तू ले चल हमें जिस ओर मैं हूँ तेरी पतं, तू मेरी डूर तेरी संग संग मैं चलती चली जाओंगी तेरी धरकन मैं मैं बस जाओंगी तेरी आखों में है अब तू मेरा जहा अब नहोंगे जुदा, ये बादा रहा अर ना होंगे जुदा ये बात आ रहा तुझ पे बारूँगा खुसिया समसार की मुझको है एक सम सुन तेरे प्यार की मैं भी बन कर साया चलू तेरे सम लेले आगोश में तु ये मेरा बदन अब रहे ना कोई फासला भी जरा अब ना होंगे जुदा ये बात आ रहा अब ना होंगे जुदा ये बात आ रहा पिता जी चाहे लो पिता जी क्या बात है आप कुछ परिशान लग रहे हैं? बेटा कुछ बात नहीं ना कुछ तो बात है कुछ बात नहीं बेटा सब ठीक है पिता जी बताओ ना के बात है क्यों आप परिशान हों बेटा वो लीलू नहीं है उसना अपने मकान पर कब्जा कर रहा मकान खाली करने का नाम नहीं ले रहा अच्छा मैंने उस मकान का बैना ले लिया, उसको मकान देना आप, इजज़त का सवाल है, और बेटा तुम चिंता मत करो, मैं सब समाल दो पिदाजी आप चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा प्यार तुम आप प्यार कर रहा हो तुमें, प्यार ऐसे होता है, तो तुम सिखा दो, बुद्ध हो तुम उम्हा बेटा दरवाज़े खोलो सोनो पापा आ गए लगता है पापा कहां छिपाऊ क्या करूँ क्या करूँ यह काम करो तुम यहां पे छिपाऊ चल्दी लेटो लेटो क्या करूँ पापा आ गए हाँ पापा बेटा तु चिंता मत करिये मैं सब ठीक कर दूँगा चल्दी तु सो मैं तुझे कंबल उड़ाएता हूँ नहीं पापा कंबल तो पे खुद उड़ लोगी बेटा मा तो तेरी है नहीं ख्याल तो तेरा मुझे रखना चल्द तु सो नहीं पापा वो अभी तो मुझे योगा भी करना है न बेटा योगा दिन मोता रात में कौन सा योगा होता वो पापा खाना खाने के बाद जो योगा होए है न उससे अच्छी नीद आवे फेर तो ठीक है धंचा करिए बेटा और जल्दी सोजीए है हाँ पापा पापा तम जाओ और तम भी सोजाओ हाँ ठीक है और अब आप अराम करो ठीक है जाओ सोनू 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 उठो ना सोनू तुम्हें क्या हो गया सोनू अच्छा ठीक है बाबा अच्छा ये बताओ तुम्हारे पिताजी क्या कह रहते हैं कि सब ठीक हो जाएगा अरे वो पिताजी के ना किसीने पैसे देने और वो दे नहीं रहा तो पिताजी इसलिए बहुत परिशान है चलो ठीक है क्या अरे यहां सुनो बता कल तम दोन्नो ना सुभेरी के टैम तयार रही हो बास सुनो अरे वो रामफल का लड़का आना लीलू अच्छा परदान के घर पर कब्जा करे हुए बैठा है कल उस साले को सुदार ना है ठीक है चलेंगे ठीक है ना तुम्हाराम करो चलो बे चलो लेटेंगे लीलू सोनू भाई आप यहाँ मुझे बुला लिया होता आओ अंदर बैठो लीलू आदमी को आकास में उतने उड़ना चीए जो गिर जाये तो उसके हाथ पाऊना तुटे क्या गलती होगी सोनू भाई यह मकान किसका है यह तो मेरा है सोनू भाई गोड़ा दबता है मेरा मैं समझा नहीं सोनू भाई कल महाबीर के घर जाके उस तो माफ़ी मांग लिए और उसके मकान की चाप भी उसे सोब दिए मतलब मतलब सिद्धा है चोप चाप प्रधान जी परदान जी मुझे माफ कर दो मेरत गलती हो गई मालिक लो चाय परदान जी मुझे से बहुत बड़ी गलती हो गई लो अपने मकान की चाब भी अरे लेलू चाय पीगे जाना हमारा नोकर चाय बहुत बड़ी बना वै नोकर है सोनू परदान जी मुझे माफ करो मुझे अभी और दिन जीना है चाहे किसी और दिन पीलूगा अरे ऐसे क्यों बोल ला मुझे लगए सुसरे का दबाब लग लग दिख्या हो सक है अच्छा मुझे तो ऐसा ही अच्छा लगए ये क्या है तना खाना है तुम ऐसा खाना खाते हो नोकर लोगों को ऐसी खाना खाना चीए क्या कहा अच्छा बाबा आशिक लोगों को ऐसी खाना खाना चीए ठीक है मैं भी आशिक हूँ अरे पाणी पीले अरे पीले अब नूमर ना चाहरी है के पहले तुम एक बास ससच बताओ पूछ जल्दी पूछ पीलीलू मान कैसे गया घर क्यों आया था अरे बताता हूँ पहला पाणी पीले नहीं जब तक तुम नहीं बताओगे मैं पानी नहीं पियोंगे यू क्या कर रही है पगली तुम्हें मेरी कसम में बताओ हाँ मैंने ही सो मजबूर किया था क्योंकि मैं तुम्हें और तुम्हारे पिताजी को दुगी नहीं देख सकता रो मत पगली प्यार हो जाएगा अच्छा बोल चल ते जिए क्या चाहिए हमेशा के लिए तेरा ही तो हूं पगली पगलेट उमा एक बात कहूं हाँ बोलो मुझे लगता है कि तुम्हां मरने का ख्याल भी दिल से निकाल चुकी हो और जीना भी सीख चुकी हो तो अब मैं अपने घर जाऊंगी क्या का तुमने हाँ माट डालूंगे और मर जाऊंगी आग लगा दूगे सारे जहां में और अगर मुझे तुमसे किसी ने अलग भी किया न उसे भी मिटा दूंगी समझे तुम मैं गलत थी पर कुछ लोग अच्छे भी होते हैं पर यू कब तक चलेगा एक नएक दिन तो हमें जुदा होना ही पड़ेगा अब तो हमें मौत ही जुदा कर सकती है बस उमा, प्यार की कीमत आज तक खुस नसीब ही चुका पाए हैं। उन खुस नसीबों में हमारा भी नाम होगा। वो खुस नसीब जान पर भी खेल जाते हैं। मैं भी खेलूँगी। वो तूफानों को भी मात दे देते हैं। मैं लहरों का रास्ता मोड़ दूँगी। मरना भी पड़ता है। तुम कहके तो देखो। वो तो नहीं आये। पिता जी क्यों नहीं आये। उनको जरूरी काम आगा था। अच्छा बेटा। अरे उमा, बेटा कहा थी। पापा में बजार गई थी समान लेने। आओ बेटा बैठो। अरे सोनू, जरा तुम समान रख्या और पनी लेका आजाओ। जी। बेटा ये हैं डॉक्टर वीर सी। नमस्ते। मेरे बहुत अच्छे दोस्त, जगमोन सिंग के बेटे हैं। और अमेरिका से डॉक्टर की डिगरी करगा हैं। और मैं इनी से तेरी साधिकरान चाहता हूं। बत्मीच, तुसे एकलास पनिन दिया था। द्वारा ले कहा पानी। अरे बेटा इंचे कोई बात करने हूं तो कर लो। पापा, मैं आती हूं। प्लीज उमा, इस्टोप। आप सोच समझ के जवाब देना। कल ये परसो जब चाहिए। आई वेट कम अगेन। किसी दिन मिलते हैं। आप समझ गेना मैं क्या कहना चाहरू हूं। आ बेटा, क्या बात है। पापा, मुझे कुछ कहना है। बोल बेटा, क्या कहना है। पापा, वो आपको मेरी शादी की इतनी जल्दी क्या है। बेटा, हर बाप का फजोता बेटी का कन्यादान करे। और अपने फजी से मुक्त हो। पापा… हाँ, बेटा, बोल। वो… पापा, मैं… मैं किसे से प्यार करती हूँ क्या मतलब तेरा पापा आपी तो कह रहे थे कि कन्यादान करना है तुझे पता है मुझे प्यार से नफ रत है तेरी भुआ का क्या हल हुआ तो नो टुकले टुकले करती थे लेकिन पापा अब वो जमाना नहीं रहा तू पागल है, कुछ नहीं बदला, मैं किसी भी हालत में अपनी बहन जैसे गलती तुझे नहीं करने दूँगा पापा आप समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे हैं बेटा मैं जो कर रहा हूँ तेरी भलाई के लिए कर रहा हूँ मेरे एक दोस्त है जिसका बेटा है डॉक्टर मैं उससे तेरी साधी करूँगा उसकी साथ तू हमेशा खुस रहेगी पापा मेरे बात तो समो मुझे कुछ नहीं सुनना, जो मुझे करना है वो करना है आज अगर मेरी मा होती न तो वो मुझे जरूर समझती क्योंकि एक औरत ही औरत को समझ सकती है पापा आप मुझे कभी नहीं समझ सकते, कभी नहीं बेटा, मैं जो कर रहा हूँ तेरे भले के लिए कर रहा हूँ तू समझ तो सही पापा, फूलर का सकल सूरत में, दौलर शोहरत में उस डॉक्टर से कहीं ज़्यादा अच्छा है आप एक बार उससे मिलके तो देखो चल, मिलवा उससे, मैं बात करता हूँ हाँ, हाँ बापा, फोन दे दो ले बेटा कर अनल कर इंड दो कर बेटा कर लो कर दो कर पो कहां किया तुम्हाने बिना उच्छना ये जीवन है कोई मेरी आखे एरी अधर कन में तुम्हारे बिना उच्छनाये जीवन है कहां बैल good कि तुम्हारे बिना उच्छनाये जीवन है झाल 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 मुनिम जी मुनिम जी मुनिम जी मुनिम जी मुनिम जी कुछ गलत हो रहा है चलो कुछ गलत नहीं हुआ तुमारा भेह में तुम सो जाओ मुनिम जी हम दो जिसम जरूर है पर जान एक है और तुम्हें आना है तो आओ वनना भाड में जाओ ले भाई हमें भी चलना पड़ेगा परूल बेटा जी पिता जी पिता जी मुझे नहीं पाता मैं गाओं में भी ढूंड़ी आई उसकी सही लिके हैं पर मुझे नहीं मिली देखाता हूं कहीं उमा वो不对 वोड़ वो टुम्हें हमा regular वहुमा झाम भाभो सबालो अपने आपने, बाबु घर चलो, बाबु घर चलो, बाबु, चलो, बाबु सब्सक्राइब, चलो